हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका FRIEND ZONE BIOLOGY पे। मैं पुष्पेंद्र कुमार आज आप लोगों के लिए लेकर आया हुआ हूँ कि मैं बात, सभी लोग बात करते हैं कि टीजीटी और पीजीटी और एलटी तीनों ये वैकेंसी होती क्या है और इनकी जो शैक्षिक योग्यता क्वालिफिकेशन वो होती है वो क्या होती है। तो आज इसी पे चर्चा करते हैं क्योंकि काफ़ी बच्चे के दिमाग में ये क्वेश्चन आता है कि टीजीटी, पीजीटी और एलटी तीनों अलग-अलग हैं या तीनों एक हैं, या इनकी जो शैक्षिक योग्यता होती है क्या होती है, किस लेवल की पढ़ाई करनी चाहिए। तो आज इसी पे हम चर्चा करने चल आए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं टीजीटी की। तो टीजीटी, टीजीटी का मतलब होता है trained graduate teacher, trained graduate teacher. और ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर की जो क्वालिफिकेशन होती है, क्वालिफिकेशन होनी क्या चाहिए, तो सबसे पहले आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए। ग्रेजुएशन कंपलसरी है और ग्रेजुएशन के साथ-साथ में आपका जो है वो बीएड होना चाहिए। ग्रेजुएशन प्लस बीएड दोनों कंप्लीट चाहिए, अपेयरिंग वाला इसमें कोई मैटर नहीं होता है। तो ग्रेजुएशन और बीएड। अब बात करते हैं ग्रेजुएशन में कौन-कौन से साइड होते हैं। ग्रेजुएशन में की बात करते हैं तो ग्रेजुएशन में एक होते हैं आर्ट, आर्ट साइड के स्टूडेंट होते हैं, दूसरे होते हैं कॉमर्स साइड के स्टूडेंट, और तीसरे होते हैं कौन से, साइंस साइड के। अब तीनों डिवाइडेशन करते हैं। अब आर्ट साइड वाले कौन से लोग फार्म भर सकते हैं, कौन लोग फार्म नहीं भर सकते हैं, बात इसी पे आती है। तो आर्ट साइड वालों में से जिनके पास में ग्रेजुएशन में सबसे पहले क्या, हिस्ट्री, उसके बाद में जियोग्राफी, थर्ड नंबर पे आता है पॉलिटिकल साइंस, पॉलिटिकल साइंस, और नंबर नेक्स्ट में आता है तुम्हारा कौन सा, इकोनॉमिक्स। इकोनॉमिक्स। इन चार सब्जेक्ट में, चार सब्जेक्ट में दो सब्जेक्ट आपके ग्रेजुएशन में सब्जेक्ट होने चाहिए। जैसे किसी ने क्या किया कि तीन सब्जेक्ट से ग्रेजुएशन होता है तो पहले नंबर में क्या होता है, हिंदी होता है या इंग्लिश होता है। मतलब आपको एक भाषा विषय का विषय चूज़ करना पड़ता है। तो भाषा में मोस्टली बच्चे हिंदी लेते हैं और उसके बाद में जो बचते हैं तो वो इंग्लिश प्रेफर करते हैं। तो अब होता क्या है कि हिंदी और इंग्लिश के अलावा जो दो सब्जेक्ट आपके हैं वो कौन से हैं, हिस्ट्री होना चाहिए, ज्योग्राफी होना चाहिए, पॉलिटिकल साइंस या इकोनॉमिक्स। इन चार विषयों में से कोई दो विषय आपके ग्रेजुएशन में होने चाहिए, तभी आप टीजीटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
ये पहली बात। दूसरे नंबर पे इसी के साथ साथ में और आर्ट साइड में बच्चे आते हैं जिनका क्या होता है, हिंदी। हिंदी से, जो हिंदी से रहते हैं, तो हिंदी से जो व्यक्ति, जो विद्यार्थी टीजीटी के लिए अप्लाई कौन कर सकता है, जिसका हिंदी के साथ में ट्वेल्थ में उसके पास में क्या होना चाहिए, संस्कृत होना चाहिए, संस्कृत सब्जेक्ट होना चाहिए। ये सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन है किसका, आर्ट साइड का। कॉमर्स वालों के लिए तो कोई दिक्कत है ही नहीं, तो वो कॉमर्स साइड से बीकॉम किए होते हैं, तो बीकॉम के साथ में अगर बीएड है तो वो क्या है, टीजीटी के लिए अप्लाई कर सकता है। बचता है साइंस वाले के लिए। साइंस में भी दो कैटेगरी आ जाती हैं, एक तुम्हारा मैथ साइड वाला आता है बंदा और दूसरा कौन सा आता है, बायोलॉजी साइड वाला बच्चा। तो बायोलॉजी साइड वाले में से बहुत सारे क्वेश्चन पूछते हैं कि सर मैंने अपने फाइनल ईयर में बॉटनी या केमिस्ट्री ले ली या जूलॉजी एंड केमिस्ट्री ले ली, क्या मैं अप्लाई कर सकता हूँ? तो बिल्कुल अप्लाई कर सकते हो। आपके पास में जूलॉजी बॉटनी केमिस्ट्री में से कोई दो सब्जेक्ट आपके पास में होने चाहिए। मतलब आपने फर्स्ट ईयर में केमिस्ट्री लिया, जूलॉजी लिया एंड बॉटनी लिया, सेकेंड ईयर में भी सेम सब्जेक्ट रहे, लेकिन फाइनल में आपने क्या कर दिया, केमिस्ट्री एंड जूलॉजी ले लिया या केमिस्ट्री एंड बॉटनी ले लिया, तो वो बंदा टीजीटी के लिए अप्लाई कर सकता है। और जिसके पास में जूलॉजी एंड बॉटनी सब्जेक्ट है वो तो अप्लाई करेगा ही करेगा, वो तो ऑलरेडी अप्लीकेबल है। तो ये बात करते हैं टीजीटी की। अब बात करते हैं पीजीटी की। तो पीजीटी में क्या होता है, पीजीटी, पीजीटी को पूरा नाम होता है पोस्ट ग्रेजुएट टीचर। पीजीटी के सबसे पहले आती है क्वालिफिकेशन। इसमें क्वालिफिकेशन जो आती है वो तुम्हारी होती है कौन सी, आपका मास्टर डिग्री। मास्टर डिग्री आपके पास में होना चाहिए। मास्टर डिग्री में भी तीन आती हैं, एक तुम्हारा होता है एमए, आपका आता एमए आता है, उसके बाद में आता है एमकॉम और तीसरा आता है एमएससी। अब एमए आपने सिंगल सब्जेक्ट से कर रखा है तो जाहिर सी बात है आप एप्लीकेबल हैं। एमकॉम भी सिंगल सब्जेक्ट से होता है, वो भी एप्लीकेबल है, एमएससी भी एप्लीकेबल है। और इन तीनों में एक चीज़ कॉमन है कि ये आपके पास में कंप्लीट डिग्री होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं और आप वैकेंसी आ गई है तो आप चाहें अप्लाई कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। आपका कंप्लीट मास्टर डिग्री होनी चाहिए। भले ही नोटिफिकेशन से 10 दिन पहले आपका रिजल्ट आउट हो गया हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आपके पास में कंप्लीट डिग्री होनी चाहिए। तो अब इसमें आता है क्या बीएड कंपलसरी है? क्या बीएड कंपलसरी है? जी नहीं। उत्तर प्रदेश की वैकेंसीज़ में यूपी गवर्नमेंट में क्या होता है, उत्तर प्रदेश में अगर आप टीजी पीजीटी में जा रहे हैं तो उसमें बीएड ज़रूरी नहीं होता है। लेकिन फिर क्या होता है, तो अगर जिसके पास में बीएड है मौजूद, तो जब बीएड मौजूद है तो उसको पाँच नंबर का वेटेज मिलता है। क्या मिलता है? पाँच नंबर का वेटेज मिलता है, उसको भारांक मिलता है। जैसे मान के सोच लो किसी के नंबर हैं चार सौ, तीन सौ पंचानवे और आपके भी हैं तीन सौ पंचानवे। अगर दोनों लोग बराबर हैं, अगर आपने बीएड कर रखा तो ये पाँच नंबर आपको बोनस में मिल जाएँगे, आपके हो जाएँगे कितने? चार सौ, तो आपको सिलेक्शन पहले मिल जाएगा। बीएड के मिलते हैं पाँच नंबर और एमएड के नंबर मिलते हैं आपको दस। ये वेटेज पीजीटी की बात बता रहे हैं। बीएड में मिलते हैं पाँच नंबर, एमएड में मिलते हैं दस नंबर और पीएचडी में कितने नंबर मिलते हैं? पीएचडी में भी दस नंबर मिलते हैं। तो अब अगर किसी ने बंदे ने मास्टर डिग्री भी कर रखा है और बीएड और एमएड दोनों हैं उसके पास में, तो अब कहेगा मुझे पंद्रह नंबर मिलेंगे। जी नहीं, उसमें आपको सिर्फ और सिर्फ दस नंबर का वेटेज दिया जाएगा। आपको फिर पाँच नंबर वाला वेटेज नहीं मिलेगा क्योंकि बीएड के बाद ही एमएड होता है, इसीलिए आपको दस नंबर का वेटेज मिलेगा। लेकिन अगर आप ये सोच रहे हैं कि बीएड और एमएड आप मेरे पास दोनों है तो मेरे को पंद्रह नंबर का वेटेज मिलेगा, तो जी नहीं, इसके लिए सिर्फ आपको दस नंबर का वेटेज मिलेगा। तो बात करते हैं, ये कंप्लीट हो गया। इसमें बीएड कंपलसरी नहीं है। उत्तर प्रदेश की बात करते हैं, चाहे आप पीजीटी की बात करें और चाहे इसी में GIC की बात करें, गवर्नमेंट इंटर कॉलेज के जो लेक्चरार होते हैं, और उसके बाद में एक आता है आश्रम, आश्रम पद्धति के जो वैकेंसी आती है उसमें भी यही पोस्ट होती है, लेक्चरार की पोस्ट होती है, पीजीटी रैंक की होती है। पीजीटी इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसको माध्यमिक शिक्षा चयन आयोग कंडक्ट परीक्षा कराता है और जो हमारे एडेड कॉलेज होते हैं उन एडेड कॉलेज में इस इस वाली वैकेंसी में अगर आप पास होते हैं, क्वालिफाई कर जाते हैं, तो एडेड कॉलेज वाले जो गवर्नमेंट स्कूल होते हैं उनमें आपको पोस्ट पोस्टिंग दी जाती है। और इन दोनों में क्या होता है कि अगर आप इसको क्वालिफाई कर लेते हैं तो आपको राजकीय जो इंटर कॉलेज होते हैं जिसको GIC बोलते हैं या गर्ल्स जो होती हैं वो GGIC बोलते हैं। तो गर्ल्स वाली जो वैकेंसीज होती हैं वो GGIC मतलब कन्या राजकीय इंटर कॉलेज होता है, उनमें पोस्टिंग मिलती है। और आश्रम पद्धति के स्कूल अलग होते हैं, उसको आपको आश्रम पद्धति के स्कूल में आपको वैकेंसी दी जाती है। तो ये क्राइटेरिया था क्वालिफिकेशन का और ये हैं हमारे जो दिए जाते हैं वेटेज। तो वेटेज के आधार पे इसमें पचास नंबर का तुम्हारा इंटरव्यू होता है। इसमें पीजीटी में इंटरव्यू होता है, पीजीटी में इंटरव्यू होता है, लेकिन आप टीजीटी में इंटरव्यू समाप्त कर दिया गया। लेटेस्ट जो 2021 वाली वैकेंसी आई थी उसमें टीजीटी में इंटरव्यू नहीं हुआ है, तो आगे आने वाली जो भी वैकेंसी होगी उसमें भी इंटरव्यू नहीं होगा। ये बात हो गई, क्लियर हो गई, आशा करते हैं समझ में आ गया है। अब बात करते हैं कि क्या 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 क्राइटेरिया होता है, कैसे क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मतलब कितने क्वेश्चन आते हैं और कैसे सॉल्व करना चाहिए, माइनस मार्किंग होती है या नहीं होती है, इस बात पे चर्चा करेंगे। तो चलिए हम बात करते हैं, सबसे पहले उठाते हैं टीजीटी।
TGT TGT में कितने क्वेश्चन आते हैं? 125 क्वेश्चन आते हैं और 125 क्वेश्चन आते हैं और 125 में से माइनस मार्किंग जो होती है, नेगेटिव मार्किंग होती है कितनी? वो होती है ज़ीरो। मतलब इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। अगर आप चाहें तो इसमें 125 में से 125 क्वेश्चन अटेंड कर सकते हैं। 125 क्वेश्चन में से 125 क्वेश्चन पूरे अटेंड कर सकते हैं कि उसके नेगेटिव मार्किंग ज़ीरो होती है। और यही बात आती है हमारी इसकी पीजीटी की। और पीजीटी में कितने क्वेश्चन आते हैं? पीजीटी में भी कितने क्वेश्चन आते हैं? 125 क्वेश्चन आते हैं। और जो नेगेटिव मार्किंग जो होती है वो भी इसमें कैसी होती है? ज़ीरो, मतलब नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। अब पूछते हैं कि 125 क्वेश्चन में से 125 को क्वेश्चन आते हैं BOLOGY के या और भी इसमें आता है? जी नहीं, इसमें केवल और केवल only subject knowledge, only for subject knowledge किसका? जिस सब्जेक्ट से आप अप्लाई कर रहे हैं। ठीक TGT में भी अगर आप कॉमर्स से हैं तो आपके 125 क्वेश्चन कॉमर्स से आएँगे। अगर आप एसएसटी से फॉर्म डाल रहे हैं तो 125 क्वेश्चन आपके एसएसटी से आएँगे। और वो चार subject history, geography, political science और इकोनॉमिक्स, इन चारों विषय में आपका जिस विषय में आपका दो वर्ष का ग्रेजुएशन है वो आप पोर्शन सॉल्व करेंगे, बाकी दो को आप छोड़ देते हैं। तो इसमें क्या आता है, प्योर और प्योर सिर्फ अपना सब्जेक्ट आता है। इसमें ना कोई हिस्ट्री आती है, ना कोई रीजनिंग आती है, ना कोई पॉलिटिकल सॉरी ना कोई मैथ आती है, ना कोई करंट अफेयर्स आती है, एटसेट्रा, कोई चीज़ इसमें नहीं आती। केवल और केवल आपका सब्जेक्ट नॉलेज टेस्ट किया जाता है इस चीज़ में। ये चीज़ क्लियर हो गई है। इसके बाद एक बात आती है, काफ़ी लोगों के दिमाग में आता है, ये LT क्या होता है। LT क्या होता है? LT एक डिप्लोमा हुआ करता था आज से कुछ समय पहले। आज के दौर में यह LT का डिप्लोमा बंद कर दिया गया है और LT को बीएड के समकक्ष माना गया है। अब LT को बीएड के समकक्ष मानने का मतलब क्या हुआ है कि मतलब ये हुआ है कि जैसे राजकीय इंटर कॉलेज, राजकीय इंटर कॉलेज, इनमें क्या होता है, कक्षा 9 और कक्षा 10 को पढ़ाने के लिए जो टीचर होते हैं, अब जो टीचर होते हैं उनको क्या बोलते हैं, LT grade के टीचर बोलते हैं, राजकीय इंटर कॉलेज के। और कुछ क्या होता है कि TGT किसको बोलते हैं, इसमें नाइन्थ एंड ट्वेल्थ को पढ़ाते जो हैं टीचर किस स्कूल में, एडेड कॉलेज में। एडेड कॉलेज में मतलब आपके यहाँ देखा होगा पब्लिक इंटर कॉलेज होगा, एक कृषक समाज इंटर कॉलेज होगा, और भी किसी नाम से होगा, किसी पर्टिकुलर कोई नाम से हो सकता है। तो ये एडेड कॉलेज के जो नाइन्थ एंड टेंथ के जो टीचर्स होते हैं उनको बोलते हैं टीजीटी के टीचर्स, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर बोलते हैं। और राजकीय इंटर कॉलेज के जो कक्षा नौ दस वाले विद्यार्थियों को जो टीचर पढ़ाता है उन्हें बोलते हैं क्या, LT grade के टीचर बोलते हैं। अब LT grade की भी शैक्षिक योग्यता क्या होती है, LT grade की जो शैक्षिक योग्यता होती है ठीक कैसी होती है, टीजीटी के समकक्ष होती है। जो आपने टीजीटी में आपको चाहिए होती है जो शैक्षिक योग्यता है वही इसमें शैक्षिक योग्यता होती है। लेकिन इसमें क्या होता है, इसमें क्राइटेरिया आपका चेंज हो जाता है क्वेश्चंस का। क्वेश्चंस का क्राइटेरिया चेंज क्या हो जाता है, लेकिन अभी तक जो देखा गया है वो एलटी में क्या होता है कि आपके 120 नंबर जो होते हैं, 120 क्वेश्चन जो होते हैं वो होते हैं आपके सब्जेक्ट के, और इसमें थर्टी जो थर्टी जो क्वेश्चंस होते हैं वो आपके होते हैं क्या, जर्नल अवेयरनेस के। तो इसमें टोटल कितना होता है, 150 क्वेश्चंस का पेपर होता है, और 150 क्वेश्चन में इसमें नेगेटिव मार्किंग होती है या नहीं होती, इसमें नेगेटिव मार्किंग होती है वन बाई थर्ड की, एक बटे तीन की माइनस मार्किंग होती है। मतलब अगर आपने तीन क्वेश्चन गलत कर दिए हैं तो उसका एक नंबर आपका सही चला जाएगा। तो ये है पूरा क्राइटेरिया टीजीटी और पीजीटी और LT एंड GIC और आश्रम पद्धति का पूरा क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, क्या क्वालिफिकेशन नहीं होनी चाहिए, ये है। कल से इस पे BOLOGY की क्लासेस भी TGT/PGT और LT की स्टार्ट हो जाएंगी। तो अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाइए। जैसे ही मैं यहाँ पे वीडियो अपलोड करूँगा आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिलेगा। और अगर आप हमारी ऑफलाइन बैच पढ़ना चाहते हैं तो कानपुर में जो गुरुदेव के पास में अभी क्लासेस नाम की कोचिंग है, अभी क्लासेस में क्या होता है, वहाँ TGT और PGT और LT का बहुत ही कम फीस लेकर क्या होता है वहाँ पे पढ़ाई की जाती है। क्लियर है? आशा करते हैं वीडियो पसंद आई होगी। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए आपको वीडियो कैसी लगी। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।